हेलो परेंस हमारे इस वीडियो में आपका स्वागत है आज ये जानेंगे कि डबल बेट की टोप 10 डिजाइन के बारे में जैसा कि आप सामने देखेंगे डिजाइन नमर फेस्ट जिसका हाइट है पूरा 16 इंस है डबल बेट का और जो एसे में पूरा 6 वाइचे का डबल बे है डबल बेट और हैट में है वह 18 इंच का है और जो पीछे का है वह 30 इंच यहनि को यह सिंगल में यूज करना है तो सिंगल के में हो सकता है डबल के साथ में לסब LGे इसाब से कर सकते हो डिजाइन नमर 3 हाइड वी 1 इंच है डबल बेट और पीछे का जो headboard है वो 42 का है और यहां पे जो अंदर की side में गादी है वो 4 inch का रखा गया है और पीछे का जो headboard है वो fabric के साथ में finish है डिजाइन नमर चार 6 x 6 double bed का size और height है वो 16 inch है और single side box के साथ में finish है और पीछे का headboard है double tape में दिया गया है डिजाइन नमर पांच hydraulic double bed है जिसका height है वो 14 inch है और ऐसे में 6 x 6 का है और 200 kg pump के साथ में finish किया गया है MS frame के साथ में डिजाइन नमर 6 यहाँ पे जो सामने के side में trolley का यूज होगा और इसका जो size है 6 x 6 का है और पीछे का headboard है वो 30 inch है और white lemonade में finish किया गया है डिजाइन नमर 7 यहाँ पे जो पीछे का headboard है storage वाला है जिसका height 42 है और यहाँ पे जो double bed का height है वो 14 inch है जो कि double sidewalks के साथ में finish डिजाइन नमर 8 पीछे का headboard है 42 है और double bed का size है 6 x 6 का और front के side में storage के साथ में और जो height है वो 18 inch का है डिजाइन नमर 9 जो पीछे का headboard का height है 36 inch है और यहाँ पे 6 x 6 का गादी का वरक है और जो height है वो 16 inch है डिजाइन नमर 10 पूरा height है वो 20 inch है और double bed का जो size है 6 x 5 का है और जो पीछे के side में जो headboard है वो पूरा 3 feet का है जो की fabric के साथ में पूरा finish किया गया है So thank you वीडियो अच्छा लगे तो like and subscribe करें ताक कि आने वाली वीडियो की notification आपको मिलती रहें Thank you